नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त हिमांशु चौधरी। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था एक 1xbet जो एप्लीकेशन है उसके बारे में, और मैंने बताया था कि आईपीएल चल रहा है और इस आईपीएल के अंतर्गत आप काफ़ी सारा पैसा कमा सकते हो। जी हाँ, और मैंने आपको उसमें किस तरीके से लॉगिन करना है, किस तरीके से आपको जो है उसमें डिपॉजिट वगैरह करना है, सारी जानकारी दी थी। लेकिन कुछ कमेंट मेरे पास आए हैं कि भाई हम जो है आईपीएल में जो है पैसा लगा रहे हैं लेकिन हम उसको अच्छे तरीके से नहीं कमा पा रहे हैं, मतलब जो जितना इन्वेस्ट हम कर रहे हैं उतना नहीं ले पा रहे हैं। कुल मिलाकर जो एप्लीकेशन है उसका पूरा फ़ायदा हम नहीं उठा पा रहे हैं। तो आप कोई ऐसा इसमें ट्रिक बता दीजिए जिससे कि हम पैसा हारे ना और कमाएं। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं कि आप जो 1xbet application है इसमें कभी हारोगे नहीं। जी हाँ, आप हमेशा जीतोगे। देखिए, आपने मान लीजिए अगर एक हज़ार रुपये आप इसमें लगा रहे हो तो आप हंड्रेड परसेंट उसमें मुनाफा ही कमाओगे, यानी प्रॉफिट ही आप उसमें लोगे, लॉस में आपको नहीं जाने दूंगा। बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक है। अगर आपने इस ट्रिक के अनुसार जिस तरीके से आपको बताऊंगा, वीडियो पूरी देखना स्टेप बाय स्टेप, क्योंकि इसमें एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जो कि ये 1xbet वाले भी आपको नहीं बता पाएंगे और आप जो है पैसा जीतोगे ही, हारोगे नहीं। जी हाँ, तो आइए बिना आपका समय ख़राब किए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा आपसे निवेदन है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको डिजिटल जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो आइए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और मैं आपको लेकर चलता हूँ अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। दोस्तों यहाँ पर मैंने ओपन कर ली है अपनी 1xbet application. आप इसमें देख सकते हैं जो इस समय अमाउंट है वो है तिरानवे हज़ार दो सौ छत्तीस, ठीक है। तो अभी जो वॉलेट में है वो इतना पैसा है, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें कमाते कैसे हैं। एक बात मैं आपको साफ कर देता हूँ कि अगर आप केवल 400, 500 या 1000 रुपये तक अपनी इस एप्लीकेशन में रखते हैं तो फिर आप इसमें पैसा नहीं कमा पाएंगे, क्योंकि शुरुआत में इसमें आपको कुछ इन्वेस्ट के लिए भी चाहिए। इन्वेस्ट अगर आप इसमें थोड़ा बहुत कर सकते हैं तो ही फिर आप इसमें से अर्निंग कर पाओगे। तो कैसे करेंगे आइए देखते हैं। तो आप देख सकते हो मेरी बैट हिस्टोरी। मैंने भी दोस्तों आईपीएल पर जैसे पैसा लगाया तो ज़रूरी नहीं है कि हर बार जीत पाएँ, क्योंकि क्रिकेट मैच का कोई उसका निश्चित नहीं होता है कि कौन सी टीम जीत सकती है कौन सी हार सकती है, हम एग्जैक्ट नहीं बता सकते हैं। तो वह तो एक होता है कि भाई आपका एक तुक्का है, लग गया तो ठीक है, है ना। तो मैं आप देख सकते हो, देखिए यहाँ पर मैं लॉस्ट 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 काफ़ी सारे मैचेस मैं भी हार चुका हूँ, ठीक है। लेकिन जब मैंने ये ट्रिक निकाली तो इस ट्रिक के माध्यम से बहुत सारा पैसा मेरा बन चुका है और कैसे बनाता हूँ वो भी मैं आपको आगे वीडियो बताने वाला हूँ, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये सारे मेरे जो लॉस्ट हैं, दस रुपये, तीन सौ, छः सौ, तीन सौ, ये सारे लॉस्ट में गए हैं क्योंकि मैच का कोई पता नहीं होता है, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि आप कमाओगे कैसे। आपको आना है होम पेज पर, ठीक है। होम पेज पर दोस्तों जैसे ही आप आओगे तो यहाँ पर आपको तीन चार ऑप्शन मिलेंगे, ठीक है। ऑप्शन कौन से? Live sports, e sports, 1x games, ठीक है। ये आपको ऑप्शन मिलेंगे जो आप ऊपर देख रहे हो ना, नीचे इंडियन प्रीमियर लीग के नीचे जो ऑप्शन है यहाँ पर, तो आपको जाना है 1xgames में, ठीक है। आपको 1xgames में आना है, नीचे आना है थोड़ा सा, तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा एक ऑप्शन डाइस का। ये डाइस वाले गेम आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। तो इसमें भी आपको कौन सा गेम चूज़ करना है, क्योंकि काफ़ी सारे गेम इसमें आपको मिल जाएंगे, तो आपको चूज़ करना है under and over 7, ठीक है।
under and over 7, यह गेम इतना ज़बरदस्त इसकी ट्रिक है दोस्तों। इसमें दोस्तों आपके हारने के चांस बहुत ही ज़्यादा कम है, बहुत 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 कम है, आप जीतोगे ही। लेकिन ट्रिक है, उसकी ट्रिक क्या है, अब आप देख सकते हैं यहाँ पे जो बैट स्टार्ट हो रही है बीस रुपये से हो रही है, ठीक है। तो आ, मैं अभी आपको दिखा देता हूँ कैसे करेंगे। इसमें आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, ओवर और बीच में सेवन और लास्ट में अंडर। तीन ऑप्शन मिलते हैं, आपको पता ही है अगर आप गेम खेलते हो तो। सेवन बहुत ही कम आता है रेयर चांस में, लेकिन सेवन में आपको मिलता भी ज़्यादा है, पाँच पॉइंट आठ गुना आपको मिलता है। ओवर एंड अंडर, इन दो में से आप जो मर्जी वो चूज़ कर लीजिए, ठीक है। आपको क्या करना है, ट्रिक समझना जीतने की, पैसा कैसे आप इसमें जीतोगे, अंडर पर जाना है या ओवर पर जाना है। अब मान लीजिए आपने अंडर पे जो है सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। अंडर पर सेलेक्ट करने के बाद बैट अमाउंट आपको सबसे कम रखना है, मिनिमम रखना है, बिल्कुल कम, ठीक है। तो सबसे कम अमाउंट मैंने बीस रुपये लगाकर अब मैं करता हूँ स्टेक। जैसे ही दोस्तों मैं स्टेक पर करूँगा, ठीक है, तो यहाँ पर अंडर का मतलब है कि मेरे सात से कम आने चाहिए नंबर, लेकिन मेरे आ गए हैं पाँच और तीन आठ, तो मैं यहाँ पर हार चुका हूँ, ठीक है। अभी घबराना मत क्योंकि ट्रिक इसी में ही है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आपको जो है अपनी बैट को बढ़ा देना है। बीस रुपये से आपको कर देना है इसको चालीस रुपये, ठीक है। चालीस रुपये करने के बाद अंडर पर आपको छेड़ना नहीं है, वह आपको उतना ही रखना है, ठीक है। ये बात ध्यान रख लेना, कभी ऐसा हो कि यार हम अंडर पे हार चुके हैं तो ओवर पर कर देते हैं, ठीक है। तो आपको अंडर पर ही रखना है। अगर आप हार रहे हो कोई दिक्कत नहीं है, बस अमाउंट को डबल कर देना। बीस रुपये थे, मैंने चालीस कर दिए हैं। जैसे स्टेक किया तो आप देख सकते हैं छः और पाँच ग्यारह, यहाँ पर ग्यारह आया है, तो इस बार भी मैं हार चुका हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। साठ रुपये चले गए मेरे, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब फिर न्यू स्टेक पर जाते हैं, फिर इसको मैं करूँगा अस्सी रुपये और जो ऑप्शन है वही रखूँगा अपना अंडर। अस्सी के बजाय मैं सौ कर देता हूँ। सौ जैसे मैंने किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा आ गया छः और मैं दो सौ तीस रुपये जीत चुका हूँ। तो मैं हारा कितना था दोस्तों, बीस प्लस चालीस, साठ रुपये हारा था और जीता कितना हूँ, दो सौ तीस रुपये। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हो जो मेरे पिछले दो गेम में हारा था, डबल करने से मेरा प्रॉफिट बढ़ चुका है, ठीक है। अब आगे चलते हैं। अब आपके सामने ऑप्शन है, अब आप क्योंकि जीत चुके हो तो आप चाहो तो अंडर पर रहने दीजिए या ओवर पर रहने दीजिए, या आप सेवन पर भी अपनी किस्मत आजमा सकते हैं। तो देखते हैं कि हो सकता है कि शायद मेरा जो है किस्मत सही चल रही हो, क्योंकि बहुत देर से सेवन नहीं आया है। ये भी आपको थोड़ा आइडिया हो जाता है जब आप खेलते रहते हो ना कि यार सेवन कितनी देर में आ सकता है। तो काफ़ी देर से सेवन नहीं आया है, तो मैं ओवर बाद में लगाऊंगा, पहले मैं सेवन पर एक बार लगा के देख लेता हूँ, ट्राई कर लेते हैं। सौ रुपये की बात है, चले गए तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सेवन पर लगा के मैं सौ रुपये रहने देता हूँ, स्टेक कर देता हूँ। जैसे मैं स्टेक करता हूँ, ओ माई गॉड दोस्तों आप देख सकते हो सात ही आया है। आता नहीं है नॉर्मली, लेकिन आ चुका है, कोई किस्मत थी तो आ गया। इसमें आप चांस मत लेना, ये मैंने बाकी रिस्क लिया था क्योंकि सेवन बहुत ही कम आता है, बहुत ही रेयर चांस है, ठीक है। तो आप इसमें रिस्क मत लेना, ये बाई चांस आ चुका, ठीक है। तो पाँच सौ अस्सी रुपये इसमें मैं जीत चुका हूँ, ठीक है। अब क्या करते हैं, अब मैं सेवन नहीं लगाऊंगा क्योंकि सेवन नहीं आता है बार बार। तो अब मैं जो है न्यू स्टेक पर जाता हूँ फिर से। न्यू स्टेक पर जाने के बाद अब मैं कर देता हूँ इसको ओवर पर, ठीक है, क्योंकि पहले हम अंडर पर जीत चुके थे, अब हम करते हैं ओवर। ओवर पर करने के बाद पैसे आप जितनी मर्जी सौ ही लगा देते हैं।
सौ लगाने के बाद देखते हैं ओ माई गॉड ये पाँच आया है तो यानी मैं हार चुका हूँ, ठीक है। तो सौ रुपये में हारा हूँ। अब मुझको क्या करना है, दो सौ रुपये लगाने, यानी डबल कर देना है। जितने भी आप हारोगे ना उसके डबल कर देना है और उसको चेंज नहीं करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे मैंने दो सौ किया तो ओवर पर कर रखा था क्योंकि चेंज नहीं किया था, तो पाँच और तीन आठ, यानी कि सात से ज़्यादा है तो चार सौ साठ रुपये मुझको यहाँ पर मिल चुके हैं। तो बहुत ही आसान है, बस आपको क्या करना है ट्रिक समझ लीजिए इसी तरीके से। अब मैं ओवर को हटा के अंडर पर कर देता हूँ, दो सौ रुपये से इसको कम कर देता हूँ, फिर अपने सौ रुपये पर आ जाता हूँ। सौ रुपये पर आने के बाद स्टेक करते हैं तो आप देख सकते हैं ओवर आ चुका है, यानी कि मैं इसमें हार गया हूँ। फिर न्यू स्टेक पर जाएंगे, फिर दो सौ रुपये करेंगे, दो सौ करने के बाद फिर स्टेक करेंगे, फिर देखते हैं क्या आएगा। तो यहाँ पर चार और दो छः, अंडर आ गया, तो चार सौ साठ में फिर से यहाँ पर जीत गया। तो इस तरीके से दोस्तों बहुत ही ज़्यादा आसान है। अब मैं क्या करता हूँ, फिर मैं जाता हूँ ओवर पर। ओवर पर जाने के बाद अमाउंट फिर चेंज करूँगा, सौ रुपये करूँगा। सौ रुपये करने के बाद स्टेक करूँगा और आप देख सकते हैं ये अंडर में आया है, तो यानी कि मैं हार चुका हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। फिर न्यू स्टेक पर जाएंगे, इसको फिर करेंगे आप। अब मैं लगाता हूँ एक हज़ार, आप दुगने ही करना, लेकिन मैं बाई चांस लगा देता हूँ क्योंकि देखते हैं। और ये देखिए मैं जीत चुका हूँ। तो थोड़ा सा रिस्क भी इसमें आपको लेना होता है, अगर आप हार रहे हो तो उसका अमाउंट डबल कर दीजिए, अगर आप रिस्क ले सकते हो तो, लेकिन जीतोगे तो है ही, क्योंकि आएगा ही नंबर बदल के एक बार, ठीक है। अब देखिए मैंने अंडर अंडर पे करके लगाया था हज़ार रुपये का फिर से, और मैं फिर जीत चुका हूँ। तो जब जीत जाओगे तो आप उसको चेंज कर दीजिए, ओवर है तो अंडर कर दीजिए, अंडर है तो ओवर कर दीजिए, ठीक है। अब मैं जीत चुका हूँ क्योंकि तो मैं इसी पे रहने देता हूँ, ठीक है। तो अब मैं देखता हूँ इस बार सेवन पर, और मैं लगाता हूँ दो सौ रुपये। सेवन पर देखते हैं किस्मत आजमा के कि आता है या नहीं आता है। तो आप देख सकते हैं नहीं आया। तो इसीलिए कह रहा था कि बार बार आप जो है सेवन पर तो आप कभी लगाना ही मत, बहुत चांस कम है, आपकी इच्छा है लगाना चाहो तो लगा लो। अब मैं करता हूँ ओवर, ओवर पर करूँगा, आप देख सकते हैं मैं जीत चुका हूँ। दो सौ लगाए थे और मैं यहाँ पर जीत गया चार सौ साठ रुपये। अब इस तरीके से फिर मैं अंडर पर चेंज करूँगा क्योंकि जीत गया था, और फिर दो सौ रुपये लगाता हूँ और देखता हूँ कितने आते हैं। तो ये ज़्यादा आ गए हैं, मैं हार चुका हूँ, ठीक है। अब मैं हार गया तो अब इसको अमाउंट का कर दूंगा डबल, दो सौ थे तो मैं दो हज़ार कर देता हूँ क्योंकि मैं रिस्क ले सकता हूँ इसमें अभी, ठीक है। तो मैं फिर से दो हज़ार रुपये आपके सामने को हार चुका हूँ, ठीक है। लेकिन आपको डबल ही करना है, आपको चार सौ ही करना है, ज़्यादा नहीं करना है, क्योंकि मैं हार चुका हूँ तो मैं अब जो है इसको डबल करके चार हज़ार कर देता हूँ। स्टेक करता हूँ तो अब आप देख सकते हो मेरा जो जो नुकसान था वो भरपाई हो चुकी है, नौ हज़ार दो सौ रुपये इसमें ये जीत गया, ठीक है। अब क्या करते हैं, अब ओवर पर आते हैं। ओवर पर आने के बाद चार हज़ार को हटाते हैं और इसमें कम करते हैं, एक हज़ार कर देते हैं। स्टेक करेंगे तो ये हार चुके हैं क्योंकि बदला था तो एक साथ नहीं आता है। अब ओवर पे क्या करूंगा मैं एक हज़ार का फिर से दो हज़ार करूंगा, ठीक है। दो हज़ार कर दिया मैंने, स्टेक किया तो आप देख सकते हैं इसमें मैं फिर जीत गया। तो अब मेरे आप देख सकते हैं ऊपर एक लाख एक हज़ार दो सौ छियासठ रुपये हो चुके हैं। तो दोस्तों इस तरीके से इसमें आप बहुत सारा पैसा बना सकते हैं। बस शर्त यही है कि आपको इन्वेस्ट के लिए थोड़ा सा पैसा चाहिए कि मान लीजिए अगर एक दो तीन या चार बार अगर आप हारते हो, जैसे मान लीजिए आपको एग्जाम्पल बताऊं, आपने सौ रुपये लगाए, हार गए, डबल किया दो सौ, फिर हार गए, फिर डबल किया चार सौ, फिर डबल किया 800 और फिर डबल किया 1600। तो कुल मिलाकर आपको इतना पैसा आप अपने इसमें वॉलेट में रखना पड़ेगा, मतलब इतना पैसा आपको इसमें रखना पड़ेगा कि आप उसको डबल कर पाओ। जैसे कि चार चांस तक का आपको रखना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए 1600 है ना, तो आप दो या तीन हज़ार रुपये इसमें लगभग रखिए, कम से कम। ज़्यादा रखोगे ज़्यादा कमा सकते हो। तो इसमें हारने के चांस बिल्कुल नहीं है। मेथड आप समझ गए ना, क्योंकि कभी ना कभी तो आएगा, एक बार, दो बार, तीन बार, चौथी बार में तो आएगा। लेकिन अगर चौथी बार में आ गया और हम बार बार डबल कर रहे हैं तो हमारा जो सारा प्रॉफिट है वो पूरा हो जाता है। तो दोस्तों इसीलिए मैं कह रहा था ये ज़बरदस्त ट्रिक है, कोई आपको नहीं बताएगा यूट्यूब पर। लेकिन अगर आपको ट्रिक अच्छी लगी है और वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको इसी तरीके की ट्रिक मैं आगे भी आपके लिए लेकर आता रहूँगा। तो दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त हिमांशु चौधरी, फिर मिलूंगा किसी और धमाकेदार ट्रिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।